हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of botany Adda में आप सभी का स्वागत है। सो गाइज, आज हम Photosynthesis चैप्टर के अंतर्गत अपना नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे जिसका नाम है C4 cycle या C4 चक्र। इसको हैच और स्लेक चक्र के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, सारा टॉपिक कवर करेंगे हम। और एग्जाम के व्यू से देखा जाए तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आप bsc के स्टूडेंट हो या फिर msc के। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले मैं आपको इसका नाम बताती हूँ, किस आधार पर इसका नाम रखा गया। ऑस्ट्रेलिया के प्रसिद्ध वैज्ञानिक एम डी हैच तथा सी आर स्लेक ने इसकी खोज की, इसलिए इसे हैच और स्लेक चक्र के नाम से जाना जाता है। चूँकि इसकी खोज हैच और स्लेक नामक दो साइंटिस्ट ने की थी और इनके नाम के आधार पर ही इसे हैच और स्लेक का Cycle कहते हैं। ठीक है, यह Cycle C4 plant में पाया जाता है, इसलिए इसे C4 चक्र के नाम से भी जाना जाता है। और एक कारण और है, इस Cycle में चार कार्बन वाला आपका स्टेबल कंपाउंड बनता है, इस कारण भी इसको C4 cycle के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये आपके कारण है जिस कारण से हैच और स्लेक चक्र या C4 cycle के नाम से इसे बुलाया जाता है या कहा जाता है, तो थोड़ा याद रखिएगा आप। अब हम इसका देखते हैं इंट्रोडक्शन। ठीक है, हैच और स्लेक Cycle क्या होता है। हैच और स्लेक ने प्रकाश संश्लेषण संबंधी महत्वपूर्ण कार्य गन्ने पर किए तथा उन्होंने बताया कि पौधों में प्रकाश संश्लेषण द्वारा स्थायी C4 यौगिक डाई कार्बोक्सिलिक एसिड या फिर ऑक्सैलिक एसिड बनता है, जो कि आपका चार कार्बन वाला होता है। ठीक है, क्या हुआ, जो हैच और स्लेक साइंटिस्ट थे, अलग-अलग साइंटिस्ट थे दोनों, इन्होंने प्रकाश संश्लेषण से संबंधित महत्वपूर्ण कार्य किए और ये कार्य उन्होंने गन्ने पर किए। ठीक है, कार्य करने के बाद इन्होंने बताया कि जो प्रकाश संश्लेषण यानी Photosynthesis की प्रोसेस होती है उसके द्वारा C4 यौगिक बनता है जो कि आपका डाई कार्बोक्सिलिक एसिड होता है। ठीक है, इसके बाद इन्होंने कहा कि ये जो आपका C4 cycle है ये फैमिली ग्रामिनी के अनेक पौधों जैसे गन्ना, मक्का वगैरह हुए, इनमें पाया जाता है और इसके अतिरिक्त ट्यूलिपा गैसनेरियाना तथा कोमेलाइना कम्युनिस प्लांट की एपिडर्मल रक्षक सेल्स में भी C4 cycle पाया जाता है। इसके बाद ये जो आपके साइंटिस्ट थे इन्होंने कहा कि ये जो आपका C4 cycle है ये फैमिली ग्रामिनी के पौधों में पाया जाता है और कुछ अलग प्रकार के जो पौधे होते हैं लाइक ट्यूलिपा वगैरह, इनमें भी आपका C4 cycle पाया जाता है। ठीक है, अतः स्पष्ट होता है कि C4 चक्र एक बीजपत्री पौधों में, मक्का, गन्ना वगैरह में और कुछ द्विबीजपत्री पौधे लाइक साइपरेसी के पौधे, उनमें C4 cycle पाया जाता है। तो ये इसका इंट्रोडक्शन था जिसमें हैच और स्लेक जो साइंटिस्ट थे इन्होंने कहा कि प्रकाश संश्लेषण की प्रोसेस के द्वारा चार कार्बन वाला एक यौगिक बनता है जो कि आपका डाई कार्बोक्सिलिक एसिड होता है।
Then C4 cycle Gramineae कुल के पौधों में पाया जाता है, लाइक गन्ना वगैरह में, कुछ एक बीजपत्री पौधों में भी पाया जाता है और कुछ द्विबीजपत्री पौधों में भी पाया जाता है। ठीक है, अब हम देखते हैं अपना C4 cycle क्या होता है, ये C4 cycle कैसे चलता है, ये C4 cycle. ठीक है, तो C4 cycle को समझाने से पहले मैं आपको एक डायग्राम समझाती हूँ जो कि आपका है पत्ती की काट द्वारा क्रांस एनाटॉमी। ठीक है, ये डायग्राम को समझिए। ये आपकी एक लीफ है, लीफ के अंदर ये सभी पार्ट्स पाए जाते हैं। देखिए जो आपकी पत्ती होती है, पत्ती के ऊपर जो पाया जाता है सबसे ऊपर, उसे बोलते हैं अपर एपिडर्मिस। ठीक है, जो सबसे नीचे की सतह होती है उसे बोलते हैं लोअर एपिडर्मिस। ठीक है, पत्ती के अंदर काफ़ी सारी मीजोफिल सेल्स पाई जाती हैं। ये जो आपको बॉक्स टाइप दिख रही हैं ये मीजोफिल सेल्स हैं। इनके अंदर ये जो आपको डॉट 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 के रूप में शो हो रहे हैं ये आपके क्लोरोप्लास्ट हैं। ठीक है, ये हुई आपकी पत्ती की संरचना। अब इस पत्ती के अंदर कुछ विशेष संरचना पाई जाती है जिसे बोलते हैं क्रांज एनाटॉमी। ठीक है, जो कि आपके C4 plants में पाई जाती है। क्रांज एनाटॉमी क्या होती है गाइस, ये आपको सेंटर में शो हो रहा है राउंड राउंड, इसमें बीच में प्रेजेंट है जाइलम और फ्लोएम, जिसे वैस्कुलर बंडल के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो ये जो आपके जाइलम और फ्लोएम है इसे वैस्कुलर बंडल बोलते हैं। चारों ओर से राउंड राउंड घिरे हैं आपके जाइलम और फ्लोएम या फिर वैस्कुलर बंडल, इसे बोलते हैं बंडल सिथ। ठीक है, और बंडल सिथ में जो आपको डॉट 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 के रूप में राउंड राउंड शो हो रहे हैं वो है आपके बड़े आकार के क्लोरोप्लास्ट, या फिर कहा जाए तो स्पेशल टाइप ऑफ क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, समझ आया? तो ये जो आपकी एक पत्ती होती है, पत्ती के अंदर एक विशेष संरचना पाई जाती है, xylem, phloem, vascular bundle, special type chloroplast, bundle sheath, इसे ही बोलते हैं Kranz anatomy. I hope clear हुआ होगा आपको डायग्राम। पत्ती की संरचना, एक पत्ती की काट है जिसके अंदर ये जो है वो संरचना पाई जाती है जिसे बोलते हैं क्रांज एनाटॉमी। ठीक है, और ये जो आपको बॉक्स के रूप में शो हो रही हैं ये आपकी मीजोफिल सेल्स हैं। ठीक है, इनके अंदर जो डॉट डॉट के रूप में शो हो रहे हैं वो क्लोरोप्लास्ट हैं। और जो आपकी बंडल सिथ के अंदर जो प्रेजेंट है उनके अंदर जो क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है बड़े आकार के, क्रांज एनाटॉमी जो सेंटर में प्रेजेंट है उसके अंदर जो प्रेजेंट है क्लोरोप्लास्ट वो आपके बड़े आकार के होते हैं, जबकि जो मीजोफिल सेल्स में प्रेजेंट है डॉट डॉट के रूप में क्लोरोप्लास्ट वो आपके छोटे आकार के होते हैं। ठीक है, तो ये दो टाइप के क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं आपकी पत्ती की क्रांज एनाटॉमी में। ठीक है, अब समझिए आप C4 cycle easily समझ में आएगा अब आपको, ठीक है। तो देखिए, उपरोक्त प्रकार के पौधों की पत्तियों में विशेष क्रांज प्रकार की आंतरिक संरचना पाई जाती है। जो सी फोर पौधे होते हैं उनमें विशेष प्रकार की क्रांज एनाटॉमी या आंतरिक संरचना जो है वो पाई जाती है। सी फोर पौधों की पत्तियों के जाइलम तथा फ्लोएम एक वैस्कुलर बंडल के स्तर के द्वारा घिरे रहते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो सेंटर में प्रेजेंट है फ्लोएम और जाइलम, ये चारों ओर से बंडल सिथ के द्वारा घिरे रहते हैं, ठीक है। तो यही कहा गया है जो सी फोर पौधों की पत्तियां होती हैं उनके जाइलम और फ्लोएम बंडल सिथ के द्वारा घिरे रहते हैं, ठीक है। इसके बाद दिया गया है वैस्कुलर बंडल सेल्स में या बंडल सिथ में अनेक क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। इन कोशिकाओं के चारों ओर से मीजोफिल सेल्स घेरे रहती हैं, यानी कि जो आपकी बंडल सिथ है उसमें अनेक प्रकार के बड़े आकार के क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं और ये चारों ओर से मीजोफिल सेल्स से घिरे होते हैं। और इन वैस्कुलर बंडल सेल्स में या बंडल सिथ में अनेक बड़े प्रकार के क्लोरोप्लास्ट होते हैं जो केंद्र की ओर स्थित होते हैं और इनमें ग्रेना नहीं पाया जाता है। देखिए मैं आपको इसे डायग्राम में बताती हूँ। जो सेंटर में आपका बंडल सिथ प्रेजेंट है इसके अंदर बड़े आकार के क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं जो कि चारों ओर से जो बॉक्स के रूप में मीजोफिल सेल्स है उनसे घिरे होते हैं और बंडल सिथ के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट हैं वो केंद्र की ओर स्थित होते हैं और उनमें ग्रेना का अभाव होता है, यानी उनमें ग्रेना नहीं पाया जाता है, उनका केवल अभाव होता है, ठीक है। अब क्लियर हुआ आपको। देन इसके बाद कहा गया है मीजोफिल सेल्स में सामान्य प्रकार के क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। इसके बाद है सी फोर पौधों की मीजोफिल सेल्स में सी फोर चक्र पाया जाता है तथा बंडल सेल्स में सी थ्री चक्र पाया जाता है। देखिए जो आपके सी फोर पौधे होते हैं उनकी जो मीजोफिल सेल्स होती हैं, मीजोफिल कोशिकाएं होती हैं, उनमें C4 Cycle पाया जाता है, जो कि मैंने आपको कल एक्सप्लेन किया था, ठीक है, अपनी पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया था। C4 cycle ये पाया जाता है मीजोफिल सेल्स में और सी फोर प्लांट के, और जो सी फोर पौधों की बंडल स्थित होती है उसमें पाया जाता है आपका सी थ्री प्लांट। यदि मैं आपको डायग्राम नहीं बताती तो ये आपको थ्योरी बिल्कुल समझ नहीं आती, इसलिए मैंने आपको ये डायग्राम बताया। आप इस डायग्राम को देखिए अपने हिसाब से और समझने की कोशिश कीजिए, कुछ भी नहीं है। अब हम बढ़ते हैं इसके रिएक्शन वाले पार्ट में। ये जो आपका डायग्राम शो हो रहा है गाइज, इन्हीं में आपकी रिएक्शंस होती हैं। सबसे पहले रिएक्शन आपकी मीजोफिल सेल्स में होती है, देन बंडल सिथ में आपकी रिएक्शन होती है, देन अगेन आपकी मीजोफिल सेल्स में रिएक्शन होती है और फाइनली आपका सी थ्री जो साइकिल है वो कंप्लीट होता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको अब रिएक्शन बताती हूँ कैसे होती है इनकी रिएक्शन सी थ्री साइकिल की।
थ्योरी आपको क्लियर हुई होगी, ना हुई हो तो एक बार और वीडियो को देखिएगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं आगे। हैच स्लेक चक्र का प्रथम उत्पादन फोर कार्बन वाला यौगिक ऑक्सैलो एसिटिक एसिड होता है, अतः इसे सी फोर चक्र कहते हैं। इस सी फोर चक्र में निम्नलिखित क्रियाएं होती हैं जो कि पत्ती की सेल्स में भाग लेती हैं। देखिए क्या कहा गया है, जो हैच और स्लेक चक्र है उसमें प्रथम जो प्रोडक्ट बनता है आपका वो फोर कार्बन वाला ओ ए ए यानी ऑक्सैलो एसिटिक एसिड होता है और इसी को कहते हैं हम सी फोर चक्र। और जो सी फोर चक्र है इसकी जो क्रियाएं होती हैं वो पत्ती की सेल्स में भाग लेती हैं, ठीक है, यानी पत्ती की सेल्स में इसकी क्रियाएं होती हैं। अब सबसे पहले पत्ती की जो मीजोफिल सेल्स होती है उसमें क्रियाएं होती हैं, उसमें प्रोसेस होती हैं और आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनता है जो कि आपका फोर कार्बन वाला होता है। तो देखिए कैसे होती हैं ये क्रियाएं। सबसे पहली प्रोसेस है, यह क्रिया क्लोरोप्लास्ट के द्वारा पत्ती की मीजोफिल सेल्स में होती है जिसमें सी ओ टू का प्रथम पदार्थ थ्री कार्बन वाला यौगिक पी ई पी यानी फास्फोइनोल पायरुविक एसिड होता है जो सी ओ टू के साथ जुड़कर ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनाता है और इस क्रिया में P E P carboxylase enzyme भाग लेता है। देखिए क्या होता है, जो आपकी सबसे फर्स्ट प्रोसेस है ये क्लोरोप्लास्ट के द्वारा पत्ती की मीजोफिल सेल्स में होती है, ठीक है, और सी ओ टू का प्रथम जो पदार्थ है जो कि आपका थ्री कार्बन वाला होता है पी ई पी यानी फास्फोइनोल पायरुविक एसिड, वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जुड़ता है और बना लेता है आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड और जो आपका पी ई पी कार्बोक्सिलेज एंजाइम है वो इस क्रिया को कंप्लीट कराता है। रिएक्शन में देखिए P E P phosphoenol pyruvic acid जो कि आपका थ्री कार्बन वाला पदार्थ था ये जुड़ा आपका कार्बन डाइऑक्साइड से और इसने बना दिया ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। इसमें एच टू यानी पानी का भी यूज़ होता है जो कि आपका एच थ्री पी ओ फोर में चेंज हो जाता है आगे चल के और इस क्रिया को कंप्लीट कराता है आपका PEP carboxylase enzyme. First process समझ आई आपको, पीईपी से आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। देन सेकंड रिएक्शन देखिए, अब जो आपका ये ऑक्सैलो एसिटिक एसिड है ये पत्तियों की मीजोफिल सेल्स के क्लोरोप्लास्ट में स्थानांतरित हो जाता है, यानी जो आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बना ये पत्तियों की मीजोफिल सेल्स के क्लोरोप्लास्ट में चला जाता है और N A D P H two द्वारा मैलिक एसिड में रिड्यूस्ड या अपचायित हो जाता है और इस क्रिया में मैलिक डिहाइड्रोजिनेज उत्प्रेरक का कार्य करता है। क्या हुआ, जो आपका फर्स्ट प्रोसेस में फोर कार्बन वाला ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बना वो चला गया मीजोफिल सेल्स के क्लोरोप्लास्ट में। देन इसके बाद N A D P H टू जो होता है वो मैलिक एसिड में रिड्यूस्ड हो जाता है और मैलिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है। रिएक्शन में देखिए ओ ए ए यानी ऑक्सैलो एसिटिक एसिड चला गया आपका क्लोरोप्लास्ट में मीजोफिल सेल्स की। देन जो N A D P H two है वो कन्वर्ट हो गया मैलिक एसिड में, यानी रिड्यूस हो गया और आपका मैलिक एसिड का फॉर्मेशन हो गया। ठीक है, ये सेकंड स्टेप है, ये भी आपकी मीजोफिल सेल्स में होती है पत्ती की। देन इसके बाद थर्ड स्टेप में क्या होता है, ट्रांसएमिनेशन की प्रोसेस होती है। ट्रांसएमिनेशन की क्रिया के फलस्वरूप ओ ए ए एस्पार्टिक एसिड में बदल जाता है। ओ ए ए जो कि आपका क्लोरोप्लास्ट में चला गया था मीजोफिल कोशिकाओं की, वो चेंज हो जाता है आपका एस्पार्टिक एसिड में। एक बात और गाइज, जो आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड है या मैलिक एसिड है या एस्पार्टिक एसिड है, चारों ही आपके फोर कार्बन वाले यौगिक होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। ट्रांसएमिनेशन की प्रोसेस में क्या हुआ, जो आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड है वो चेंज हो जाता है एस्पार्टिक एसिड में। ठीक है, तो ये तीन रिएक्शन है जो कि होती हैं आपकी पत्तियों के मीजोफिल सेल्स में। अब फोर्थ रिएक्शन जो है ये होती है पत्ती की बंडल सित की कोशिकाओं में। ठीक है, पत्ती की बंडल सित की कोशिकाओं में होती है आपकी आगे की रिएक्शन। एस्पार्टिक एसिड तक रिएक्शन हुई आपकी पत्तियों की मीजोफिल सेल्स में। देखिए इसके बाद क्या होता है, फोर कार्बन वाले acid oxaloacetic acid, malic acid और एस्पार्टिक एसिड, ये इसके शॉर्ट में लिखे गए हैं। संवहन बंडल सित की सेल्स में स्थानांतरित हो जाते हैं और इसी समय बंडल सित के क्लोरोप्लास्ट में मैलिक एसिड का डीकार्बोक्सिलेशन होता है, जिससे पायरुविक एसिड बनता है तथा सी ओ टू गैस निकलती है। इस क्रिया में मैलिक एंजाइम कार्य करता है। देखिए क्या हुआ, ये जो आपके सभी फोर कार्बन वाले एसिड बने ये चले जाते हैं आपकी बंडल सित की सेल्स में। मैंने आपको डायग्राम बताया था बंडल सित क्या होता है क्रांस एनाटॉमी में, उसी में चले जाते हैं आपके ये सभी प्रकार के एसिड जो कि फोर कार्बन वाले होते हैं। ठीक है, अब बंडल सित के क्लोरोप्लास्ट में मैलिक एसिड का डीकार्बोक्सिलेशन होता है। जो बंडल सित है उसके जो बड़े साइज के क्लोरोप्लास्ट हैं उनमें मैलिक एसिड का डीकार्बोक्सिलेशन होता है और पायरुविक एसिड यानी पी ए बन जाता है और आपकी सी ओ टू गैस जो है वहाँ से निष्कासित होती है या वहाँ से निकलती है और इस क्रिया में मैलिक एंजाइम वर्क करता है। प्रोसेस देखिए, रिएक्शन देखिए इसकी। बंडल सित के जो क्लोरोप्लास्ट हैं उनमें मैलिक एसिड का डीकार्बोक्सिलेशन हुआ और मैलिक एसिड आपका N A D P H two से जुड़ा।
Then malic acid change हो गया आपका पायरुविक एसिड में और N A D P H two जो है वो आपका चेंज हो गया एन ए डी पी एच और एच प्लस में। देन यहाँ से आपकी सी ओ टू निकलती है और ये जो आपकी सी ओ टू है ये चली जाती है आपके C4 Cycle में, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया सी ओ टू जो आपका राइबुलोज से जुड़ जाता है और आपका प्रोडक्ट बना देता है, ठीक है। तो इस टाइप से आपकी जो सी ओ टू होती है वो सी ओ टू आपके सी थ्री साइकिल से आती है और इस रिएक्शन से आती है, है ना। तो याद रखिएगा मैलिक एसिड के डीकार्बोक्सिलेशन से आपका पायरुविक एसिड बनता है और सी ओ टू निकलती है। सी ओ टू जो निकलती है वो आप C4 cycle में चली जाती है। यही लिखा गया है, निष्कासित यानी निकलने वाली जो सी ओ टू है वो C4 cycle में चली जाती है। तो इस टाइप से होती है आपकी पत्ती की बंडल स्थित कोशिकाओं में प्रोसेस, ठीक है। क्लियर हुई आपको ये प्रोसेस, फोर्थ प्रोसेस है ये आपकी। देन इसके बाद जो आपकी फिफ्थ प्रोसेस है वो पुनः मीजोफिल सेल्स में होती है। अगेन मीजोफिल सेल्स में आपकी फिफ्थ प्रोसेस होती है। इसमें क्या होता है, यह क्रिया पायरुवेट फास्फेट डाइकाइनेज के द्वारा उत्प्रेरित होती है, जिसमें पायरुविक एसिड पुनः मीजोफिल सेल्स में चला जाता है और पीईपी फास्फोइनोल पायरुविक एसिड में बदल जाता है। इस क्रिया में प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश प्रक्रिया में उत्पन्न एटीपी के वन मॉलिक्यूल काम आते हैं। देखिए सिंपल सी बात क्या हुआ, जो आपका पायरुविक एसिड बना था बंडल सित की सेल्स में, वो पुनः चला जाता है आपकी मीजोफिल सेल्स में, बाहर निकलकर पत्तियों की मीजोफिल सेल्स में चला जाता है और पीईपी यानी फास्फोइनोल पायरुविक एसिड में चेंज हो जाता है। सिंपल सी बात है, जो आपका पायरुविक एसिड बना था बंडल सिथ में वो आपका पीईपी में चेंज हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे एक एटीपी का मॉलिक्यूल काम आता है जो कि आपका प्रकाश संश्लेषण की प्रोसेस से उत्पन्न होता है, ठीक है। तो इस टाइप से आपका जो सी थ्री साइकिल है उसमें लास्ट में बन जाता है आपका पीईपी यानी फास्फोइनोल पायरुविक एसिड, और ये जो आपका साइकिल है कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तीन प्रोसेस हुई इसमें। सबसे पहली प्रोसेस आपकी पत्तियों की मीजोफिल सेल्स में हुई, देन पत्तियों की बंडल सित की कोशिकाओं में हुई, देन पुनः अगेन आपकी जो प्रोसेस हुई थर्ड वो आपकी पुनः मीजोफिल सेल्स में हुई। यानी ये तीनों आपकी प्रोसेस हुई और लास्ट में फाइनल आपका प्रोडक्ट बन गया पीईपी यानी फास्फोइनोल पायरुविक एसिड, और आपका जो सी थ्री साइकिल है वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो इस टाइप से आपका सी थ्री साइकिल होता है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा, नोट्स ज़रूर आप प्रिपेयर कीजिएगा। इसके बाद अब मैं बताती हूँ आपको सी फोर पौधों की विशेषताएं। जो आपका C4 cycle है, जो कि आपका सी फोर प्लांट में होता है, उनकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, ठीक है।
तो सी फोर पौधों की आंतरिक संरचना में अनेक विशेषताएं पाई जाती हैं जो कि निम्न है या इस प्रकार है। सबसे पहला है सी फोर पौधों की पत्तियों में वैस्कुलर बंडल में बंडल सित पाई जाती है या बंडल सित कोशिकाएं पाई जाती हैं जिनकी सेल्स में क्लोरोप्लास्ट स्थित होते हैं। ठीक है, ये इनकी मेन प्रॉपर्टी होती है सी फोर प्लांट्स की। इसके बाद सेकंड है वैस्कुलर बंडल के चारों ओर ये कोशिकाएं रेडियली विन्यस्त होती हैं, यानी अरिये टाइप जो है वो विन्यस्त होती हैं। इसके बाद थर्ड है बंडल सित की सेल्स में स्थित क्लोरोप्लास्ट में ग्रेना का अभाव होता है, लेकिन मीजोफिल सेल्स के जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं उनमें ग्रेना पाए जाते हैं। ये याद रखिएगा गाइज, ये प्रॉपर्टी जो बंडल सित की सेल्स होती हैं सी फोर प्लांट में, उनके क्लोरोप्लास्ट में ग्रेना का अभाव होता है, मीन्स ग्रेना नहीं पाया जाता है, केवल उसका अभाव होता है। जबकि जो पत्तियों की मीजोफिल सेल्स होती हैं उनके क्लोरोप्लास्ट में ग्रेना जो है वो पाए जाते हैं। इसके बाद फोर्थ प्रॉपर्टी है सी फोर पौधों में इस प्रकार की संरचना क्रांज एनाटॉमी कहलाती है। जो विशिष्ट संरचना पाई जाती है सी फोर पौधों में, इसे बोलते हैं क्रांज एनाटॉमी या क्रांज संरचना। इसके बाद है सभी सी फोर पौधों में क्लोरोप्लास्ट में द्विरूपता नहीं पाई जाती। जितने भी सी फोर पौधे होते हैं उनके क्लोरोप्लास्ट में द्विरूपता जो है वो या द्विरूपता वाली जो प्रॉपर्टी है वो नहीं पाई जाती है सी फोर प्लांट में। ठीक है, तो ये हुआ अपना C4 Cycle, जिसमें हमने सबसे पहले C4 Cycle का नॉमेनक्लेचर देखा, कैसा क्या इसका नामकरण होता है। देन इसके बाद हमने इसका इंट्रोडक्शन देखा। इसके बाद मैंने आपको C4 Cycle में डायग्राम बताया, जिसको समझना वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस डायग्राम के अंदर जो पत्ती की क्रांज एनाटॉमी है उसी पर ही पूरा आपका C4 Cycle डिपेंड करता है। ठीक है, देन इसके बाद हमने थ्योरी देखी उस डायग्राम से रिलेटेड। इसके बाद हमने C4 Cycle की रिएक्शन देखी, तीन टाइप से रिएक्शन हुई। सबसे पहली टाइप की रिएक्शन पत्तियों की मीजोफिल सेल्स में हुई। देन सेकंड टाइप की रिएक्शन जो है वो आपकी पत्तियों की बंडल सित की कोशिकाओं में हुई, और थर्ड जो रिएक्शन है वो आपकी पुनः पत्तियों की मीजोफिल सेल्स में हुई। ठीक है, और देन लास्ट में आपका फाइनल प्रोडक्ट बन गया, और इस टाइप से आपका C4 Cycle जो है वो चलता है। आई होप वीडियो आपको क्लियर हुआ होगा, नोट्स आपको हेल्पफुल रहा होगा। जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ, नोट्स पर्टिकुलर तरीके से बनाइएगा। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। गाइज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। So once again thank you so much for watching, keep on learning.